तो दोस्तों, आज तारीख हो गई है 11 फरवरी 2024 की, साथ ही में दिन है रविवार का। तो आइए बिना देर किए फटाफट से जानते हैं aaj ki taza khabareं और मुख्य समाचार। तो देखिए आज के मुख्य समाचार की पहली बड़ी खबर, CAA लोकसभा चुनाव से पहले लागू होगा। साथ ही कहा यह कानून किसी की नागरिकता नहीं छीनेगा। मुस्लिम समुदाय को उकसाया जा रहा है, बहकाया जा रहा है। जी हाँ, देश के गृह मंत्री अमित शाह ने कहा है कि लोकसभा चुनाव से पहले देश में सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट यानी कि CAA लागू हो जाएगा। साथ ही अमित शाह ने कहा कि इसको लेकर कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, खासतौर पर मुस्लिम समुदाय को उकसाया जा रहा है। पर असल में CAA कानून किसी की भी नागरिकता छीन ही नहीं सकता है, क्योंकि CAA में ऐसा कोई प्रावधान है ही नहीं, ऐसा कोई नियम है ही नहीं कि इससे किसी की नागरिकता छीन ली जाए। आसान शब्दों में कहें तो ये बताया गया है कि असल में ये कानून देश के लोगों के लिए नहीं बल्कि दूसरे देश में जो लोग परेशान हैं, जो अल्पसंख्यक हैं, उनके लिए है। देखिए अगली खबर, किसानों ने यूपी सरकार को दो दिन का अल्टीमेटम दिया, कहा बारह फरवरी तक हमारी सभी मांगे पूरी करें वरना फिर बड़ा मार्च निकालेंगे, बड़ा आंदोलन करेंगे। जी हाँ, नोएडा प्राधिकरण से अपनी जमीनों का मुआवजा मांग रहे किसानों ने सरकार को दो दिन का अल्टीमेटम दिया है। किसानों के नेता सुखवीर खलीफा ने अभी हाल ही में बीते शनिवार को कहा कि अगर बारह फरवरी तक उनकी सभी मांगे नहीं मानी गई तो वो फिर बड़ा प्रदर्शन करेंगे। दरअसल उन्नीस सौ संतानवे से दो हज़ार चौदह के बीच इक्यासी गांवों से नोएडा शहर को बसाने के लिए जमीनें ली गई थी। इस दौरान इक्यासी गाँव में से केवल सोलह गाँव के किसानों को मुआवजा और पाँच फीसदी विकसित प्लाट दिए गए हैं। बाकी गाँव के किसानों ने कहा है कि उन्हें मुआवजा नहीं मिला है। दिल्ली के बगल में नोएडा शहर तो बसा दिया, लेकिन जिन गांवों को हटाया गया उसे बसाने के लिए वो अभी भी परेशान हैं। वहीं इसी बीच पंजाब हरियाणा बॉर्डर पर भी बहुत सारे किसानों का एक बड़ा आंदोलन होने वाला है। जैसा कि आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर अगली खबर में कि पंजाब हरियाणा सीमा पर जंग जैसे हो गए हैं हालात, बॉर्डर को कर दिया गया है सील, मोबाइल इंटरनेट की सेवा कर दी गई है बंद। जी हाँ, इन दिनों पंजाब हरियाणा सीमा पर हालात बेहद ही तनावपूर्ण है। तैयारियां तो ऐसे चल रही हैं जैसे कोई युद्ध लड़ा जाना है। सरकार ने बॉर्डर के आसपास के जिलों की सीमाएं सील कर दी हैं, मोबाइल इंटरनेट सेवाओं को भी निलंबित कर दिया गया है। इतना ही नहीं, बल्क में एसएमएस भी नहीं भेजा जा सकता है। वहीं पुलिस ने अपनी निगरानी बढ़ा दी है। दरअसल बात यह है कि संयुक्त Kisan मोर्चा और Kisan मजदूर मोर्चा ने अपनी मांगे न पूरी होने की स्थिति में दिल्ली चलो मार्च का आह्वान किया था, ऐलान किया था। फिलहाल ताजा जानकारी यह है कि इन दोनों Kisan संगठनों की मांग के समर्थन में दो सौ से ज्यादा Kisan यूनियन उतर आए हैं। आसान शब्दों में कहें तो इस आंदोलन में किसानों की तादाद बहुत ज्यादा हो सकती है, प्रदर्शन आंदोलन बड़े स्तर पर हो सकता है। इसी की वजह से राज्य सरकार जंग के स्तर की तैयारी कर रही है। सीमाओं को सील कर दिया है, इंटरनेट को बंद कर दिया है। जहां पर किसानों को रोका जाना है वहां पर बड़े-बड़े पत्थर लगाए जा रहे हैं। इस आंदोलन को लेकर किसानों की जो एक मेन मांग है वो ये है कि सभी फसलों की एमएसपी पर खरीद की गारंटी का कानून बने। हालांकि इसके अलावा भी किसानों की कई मांगे हैं, उन सभी मांगों को आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। एक एक करके बताऊंगा तो वीडियो ज्यादा लंबा होगा। देखें अगली खबर कि उत्तराखंड के हल्द्वानी में आज से कर्फ्यू में मिलेगी राहत, इंटरनेट की सेवा भी होगी बहाल। वहीं स्वास्थ्य सुविधा के लिए हेल्पलाइन नंबर हुए जारी। जी हाँ, उत्तराखंड के हल्द्वानी के बनभूलपुरा में बवाल के बाद जो कर्फ्यू लगाया गया था, उस कर्फ्यू में बीते शनिवार से ढील दे दी गई। वहीं आज रविवार यानी 11 फरवरी से बनभूलपुरा क्षेत्र को छोड़कर बाकी सभी क्षेत्रों में प्रतिबंध को पूरी तरह से हटा दिया गया है। आम जनता को राहत मिली है। इंटरनेट की सेवाएं शुरू की गई हैं, जो लगभग तीन दिनों से बंद थी। देखिए अगली खबर, असदुद्दीन ओवैसी बोले, क्या मोदी केवल एक मजहब की सरकार है? इसी बीच ओवैसी ने बाबरी मस्जिद जिंदाबाद के नारे लगाए तो अमित शाह ने दिया जवाब। जी हाँ, संसद में बजट सेशन के आखिरी दिन यानी कि बीते शनिवार को राम मंदिर निर्माण के धन्यवाद प्रस्ताव पर चर्चा हुई। इसी बीच असदुद्दीन ओवैसी ने कहा कि मेरा ईमान कहता है कि जिस जगह मस्जिद थी वहाँ बाबरी मस्जिद है और रहेगी, चाहे भले ही राम मंदिर बन गया हो। बाबरी मस्जिद जिंदाबाद दो बार नारा लगाकर असदुद्दीन ओवैसी ने जय हिंद कहा। इसके जवाब में अमित शाह ने कहा कि अगर आपको बाबरी मस्जिद का फैसला पसंद हो तो स्वीकार कर लेना और अगर पसंद न आए तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर सवाल उठाना सही नहीं है। देखिए अगली खबर की राजस्थान की 4000 कॉलेज गर्ल्स और महिलाएं डीप फेक का हुई हैं शिकार। आठवीं पास शातिर भाई इंग्लिश बोलकर लड़कियों को महिलाओं को करते थे इंप्रेस, फोटो एडिट करके संबंध बनाने के लिए ब्लैकमेल करते थे, कईयों के साथ संबंध भी बनाया। जी हाँ, राजस्थान की 4000 से ज्यादा कॉलेज गर्ल्स और महिलाओं के साथ डीप फेक कांड का बड़ा खुलासा हुआ है। यानी कि इनके फोटो को और वीडियो को गंदे फोटो वीडियो में तब्दील किया गया। बताया गया है महज आठवीं पास दो शातिर भाई रियल तस्वीरों को अश्लील फोटो में बदलकर उन्हें संबंध बनाने के लिए ब्लैकमेल करते थे। बात यह है कि एआई के जरिए अभी फोटो वीडियो को इस तरह से बदला जा सकता है, किसी दूसरे वीडियो पर किसी का भी चेहरा ऐसे लगाया जा सकता है कि वो वीडियो बिल्कुल असली लगे। तो ऐसा ही करके ये दो भाई कई महिलाओं को ब्लैकमेल कर चुके हैं। इनके मोबाइल फोन से एक दो नहीं बल्कि चार हजार से ज्यादा महिलाओं के फोटो और चैट के स्क्रीनशॉट मिले हैं। वहीं बताया गया ये दोनों भाई पकड़े जाने से पहले पाँच सौ से ज्यादा महिलाओं और लड़कियों के फोटो वायरल कर चुके हैं। देखिए अगली खबर, बजट सत्र के आखिरी दिन यानी कि बीते रोज पीएम मोदी ने दिया भाषण। इसी दौरान बीते पाँच साल की उपलब्धियां गिनवाई। जी हां, प्रधानमंत्री मोदी ने सत्रहवीं लोकसभा के आखिरी सत्र को संबोधित किया। उन्होंने अपनी सरकार की पाँच साल की उपलब्धियां गिनवाते हुए कहा कि यही वो सदन है जिसने आर्टिकल 370 को खत्म किया, अंग्रेजों की दंड संहिता हटाकर न्याय संहिता को लागू किया गया, तीन तलाक पे कानून बनाया गया, पेपर लीक चीटिंग को लेकर बिल लाया गया, डेटा प्रोटेक्शन बिल समेत कई कानून लाकर कई बिलों को पेश करके देश के लोगों को फायदा पहुंचाया गया। देखिए अगली खबर के पीएफओ ने पीएफ खाता पर ब्याज दर बढ़ाई, अब अकाउंट में जमा राशि पर आठ पॉइंट पच्चीस फीसदी का ब्याज मिलेगा। यानी कि अभी तक आठ पॉइंट पंद्रह फीसदी का ब्याज मिल रहा था, लेकिन अब आठ पॉइंट पच्चीस फीसदी का ब्याज मिलेगा। देखिए अगली खबर, पीएम मोदी आज मध्य प्रदेश के झाबुआ में आदिवासी सम्मेलन को करेंगे संबोधित। इसी दौरान 7,500 करोड़ की परियोजनाओं की देंगे सौगात। साथ ही में लोकसभा चुनाव का भी हो जाएगा प्रचार। पीएम मोदी को लेकर देखें एक और खबर कि आने वाले 22 फरवरी से वाराणसी के दो दिवसीय दौरे पर रहेंगे पीएम मोदी। भेल की दूसरी इकाई समेत दर्जनों परियोजनाओं की रखेंगे नींव। वाराणसी के लोगों के लिए कई बड़े ऐलान करेंगे। इसी बीच पीएम मोदी एक ऐसे प्लांट का उद्घाटन करेंगे जो कि चमत्कार से कम नहीं है। बताया गया वाराणसी में देश का पहला ऐसा प्लांट तैयार हुआ है जो कचरे और कूड़े को कोयला बना सकता है। देखिए अगली खबर, इतिहासकार इरफान हबीब ने कहा, जिस देश में उपनिषद हो उसमें मनुस्मृति और अर्थशास्त्र पढ़ाने की बात हैरत अंगेज है। जी हाँ, बानवे साल की उम्र में भी मशहूर इतिहासकार इरफान हबीब की याददाश्त गजब की है। उनका अध्ययन बड़ा ही व्यापक है। इतिहास की महत्वपूर्ण घटनाएं, उनकी तारीखें उनकी जबान पर हैं। इरफान हबीब ने कहा है और अपनी राय जताई है कि जिस देश में उपनिषद जैसे सर्वोत्तम और महान ज्ञान के मौलिक ग्रंथ हों, तो ऐसे में मनुस्मृति और अर्थशास्त्र पढ़ाने की बात हैरत अंगेज है। बच्चों को या लोगों को तो जो सर्वोत्तम और महान ज्ञान के मौलिक ग्रंथ हैं यानी कि उपनिषद, उसको पढ़ाना चाहिए, न कि मनुस्मृति वगैरह को, क्योंकि उपनिषद में ऐसा कोई सवाल नहीं है जीवन से जुड़ा हुआ जिसका जवाब नहीं दिया गया है। देखिए अगली खबर, दिल्ली से श्रीनगर इसी महीने ट्रेन चलने की है संभावना, केवल 12 घंटे ही लगेंगे। कटरा ट्रैक संतानवे फीसदी पूरा हो गया है। इसके शुरू होते ही कश्मीर देश की राजधानी दिल्ली से जुड़ जाएगी और केवल 12 घंटे में सफर पूरा हो सकेगा। देखिए अगली खबर, दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने आईएनडीआईए गठबंधन को दिया झटका, पंजाब चंडीगढ़ में सीट शेयरिंग से कर दिया है इनकार। अभी हाल ही में केजरीवाल ने लुधियाना में ऐलान किया कि सभी चौदह लोकसभा सीटों पर आम आदमी पार्टी अकेले ही चुनाव लड़ेगी। देखिए अगली खबर, अगले ही कुछ घंटों में बदल जाएगा यूपी का मौसम। यूपी के 40 से ज्यादा जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। इसके अलावा भी कई राज्यों में होगी बारिश। जी हाँ, आने वाले कुछ ही घंटों में यूपी का मौसम बदलने वाला है। यूपी के कई जिलों में बारिश होगी। बताया गया है कल 12 फरवरी से मौसम मेन करवट लेगा, लेकिन इसकी शुरुआत आज से ही हो जाएगी। बताया गया है कानपुर, लखनऊ समेत उत्तर प्रदेश के उत्तरी हिस्सों में बारिश की संभावना है। वहीं इसी बीच दूसरे राज्यों को लेकर बताया गया है ग्यारह से चौदह फरवरी के बीच पूर्वी मध्य प्रदेश, विदर्भ और छत्तीसगढ़ में बारिश की उम्मीद है। वहीं ग्यारह फरवरी को यानी कि आज मध्य महाराष्ट्र और मराठवाड़ा में, साथ ही में कल बारह फरवरी को उड़ीसा में और ग्यारह से बारह फरवरी के बीच उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड में भी हल्की से मध्यम बारिश की संभावना जताई गई है। देखिए अगली खबर, एप्पल का विजन प्रो भारत में बिकेगा बड़ा ही महंगा, कीमत हो सकती है पाँच लाख रुपए। जी हाँ, एप्पल विजन प्रो को हाल ही में अमेरिका में लॉन्च किया गया है। ये विजन प्रो आपको थ्री दुनिया में, डिजिटल दुनिया में ऐसा एहसास करवा सकता है कि वो दुनिया बिल्कुल असली है। वैसे तो अमेरिका में इसकी कीमत भारतीय रुपए के हिसाब से तीन लाख रुपए के करीब है, लेकिन बताया गया इसकी मांग दुनिया के और देशों में बहुत ज्यादा है और हमारे देश में सामान इंपोर्ट होने पर टैक्स भी अलग तरीके से लगता है। इस वजह से आशंका जताई गई है कि अमेरिका में जिस विजन प्रो की कीमत लगभग तीन लाख रुपए है तो उसकी भारत में कीमत साढ़े चार लाख रुपए या पाँच लाख रुपए के करीब हो सकती है। देखिए अगली खबर, गाजा के रफाह में इसराइल ने किया हमला, इसमें फिर से चौवालीस फिलिस्तीनियों की जान गई है। जान गंवाने वालों में एक तिहाई बच्चे हैं। अगली खबर, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड में निवेश करने का फिर आया मौका। एक ग्राम सोने की कीमत इस बार छह हजार दो सौ तिरसठ रूपए रखी गई है। कल बारह फरवरी से सोलह फरवरी तक इसमें निवेश कर सकेंगे। आपको बता दें, सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड स्कीम के तहत सोने का जो ताजा प्राइस चल रहा होता है, तो इस वाली स्कीम के तहत आपको हर ग्राम पर पचास रूपए का फायदा होता है। देखिए अगली खबर, दसवीं पास के लिए डाक विभाग में निकली नौकरियां, तिरसठ हजार रूपए तक मिल सकती है सैलरी। कई पद तो ऐसे हैं। जी हाँ, यूपी के विभिन्न जिलों में जो डाकघर हैं वहाँ पे दसवीं पास के लिए sarkari naukri का मौका आया है। इसमें ऑफलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि 16 फरवरी है। अधिक जानकारी के लिए आपको India post dot go dot in पे जाना होगा। देखिए ऐसी ही एक और खबर के इसरो में यानी कि भारत की स्पेस एजेंसी में कई पदों पर भर्तियां निकली, तो जो भी इच्छुक उम्मीदवार हैं इसरो में काम करना चाहते हैं और उनकी योग्यता है तो वो लोग इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए इसरो डॉट गो डॉट इन पे जाना होगा। देखिए अगली खबर के प्रमोद कृष्णम छह साल के लिए कांग्रेस से सस्पेंड किए गए, पार्टी के खिलाफ बयानबाजी को लेकर की गई है ये कार्रवाई। अभी हाल ही में प्रमोद कृष्णम पीएम मोदी से मिले थे। बाकी दोस्तों, अगली खबर में देखें कि कई राज्यों में petrol और डीजल के दामों में कुछ पैसे की गिरावट या बढ़ोतरी के बाद फिलहाल अभी इस समय दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, चेन्नई, नोएडा, गाजियाबाद, लखनऊ, पटना, पोर्ट ब्लेयर में ताजा दाम क्या है petrol डीजल के। देखें अगली खबर, स्त्री टू मूवी में कैमियो करेंगे वरुण धवन, यानी कि थोड़ी देर के लिए नजर आएंगे भेड़िया के किरदार में। 2025 के आसपास भेड़िया टू भी रिलीज हो सकती है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज की इस वीडियो से आपको काफी कुछ जानकारी मिली होगी। हम बस इसके बदले में आपसे इतना ही चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक और शेयर करना ही होता है हमारी मेहनत का फल। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.